Welcome back everyone, welcome to civil services study. अभी तक यूपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए 104 टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो गए अपने। यह है टेस्ट नंबर 105। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टेस्ट सीरीज़ बना रखी है इस प्लेलिस्ट की, हाँ प्लेलिस्ट बना रखी है इस टेस्ट सीरीज़ की, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 105 तक पहुँच सकते हो। 90 दिन कम से कम जो है एग्ज़ाम आगे बढ़ा है कोविड के चक्कर में, ठीक है। 10 अक्टूबर को होगा, ठीक है, समय दिया गया है। काफ़ी प्रैक्टिस करते रहिएगा अच्छे से। सी सेट के सवालों को भी हर दिन बनाइए, लगभग एक घंटा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए। तो हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में भारत के छः कितने छः स्थान जोड़े गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा इसमें शामिल नहीं है, बताना है आपको। वाराणसी के गंगा घाट, बनेरघट्टा नेशनल पार्क, कांचीपुरम के मंदिर और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। छः में से ये चार हैं, इन चार में से तीन तो हैं लेकिन एक नहीं है। वो कौन सा नहीं है उसी को ढूंढना है अपने को। तो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व भी है, कांचीपुरम के मंदिर भी है, वाराणसी के गंगा घाट भी है, बनेरघट्टा नेशनल पार्क इसमें शामिल नहीं है। तो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की भारत की संभावित सूची में निम्नलिखित छः स्थानों को जोड़ा गया है। कौन कौन से हैं वो? मध्य प्रदेश में सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, ठीक है, महाराष्ट्र में मराठा सैन्य वास्तुकला, कर्नाटक में हीरे वेंगल मेगालिथिक साइट और उत्तर प्रदेश में वाराणसी के गंगा घाट, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के भेड़ा घाट, लमेता घाट और तमिलनाडु में कांचीपुरम के मंदिर। याद रहेगा? एक बार और रिवीजन कर लें। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का, महाराष्ट्र सैन्य वास्तुकला, मराठा सैन्य वास्तुकला महाराष्ट्र में, और हीरे वेंगल मेगालिथिक साइट कर्नाटक में, वाराणसी के गंगा घाट यूपी में, और नर्मदा घाटी के भेड़ा घाट और लमेता घाट और कांचीपुरम के मंदिर तमिलनाडु के। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। हाल ही में खबरों में रहा आइसबर्ग ए सेवेंटी सिक्स क्या है? उल्कापिंड है, एक चरमपंथी संगठन है, दुनिया का सबसे बड़ा हिमखंड है, मंगल पर खोजा गया हिमखंड है। देखिए मंगल पर तो अभी हिम मशरूम का कुछ खोजा गया है, ठीक है, तो इसको हटा दीजिए। दुनिया का सबसे बड़ा ये हिमखंड है, ठीक है। हिमखंड क्या होता है? हिम मतलब ग्लेशियर से अलग हुआ एक टुकड़ा, तो उल्कापिंड नहीं है, कोई चरमपंथी संगठन नहीं है।
तो देखिए, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के हालिया आंकड़ों के अनुसार अंटार्कटिका में रोन आइस शेल्फ के पश्चिमी हिस्से से टूटकर आइसबर्ग ए सेवेंटी सिक्स अब वेडल सागर पर तैर रहा है। ठीक है, यह दुनिया का सबसे बड़ा हिमखंड कहा जा रहा है क्योंकि यह लगभग 170 किलोमीटर लंबा है और 25 किलोमीटर चौड़ा है। किलोमीटर लिखा, ध्यान दीजिएगा, 170 किलोमीटर। एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरा डिस्ट्रिक्ट आ जाता है, ठीक है, एक स्टेट से दूसरा स्टेट आ जाता है इंडिया में। देखिए, अंटार्कटिका की बर्फ़ की चादर जो है बाकी ग्रह की तुलना में तेज़ी से गर्म हो रही है, ठीक है, जिससे वेडल सागर के आसपास की बर्फ़ जो है वो पिघल रही है। और पृथ्वी जो है ना अपनी, वो बर्फ़ के आवरण और ग्लेशियर, पृथ्वी पर जो है बर्फ़ के आवरण और ग्लेशियर तेज़ी से कम हो रहे हैं। पर कर देते हैं यहाँ पर। तो क्या है ये आइसबर्ग ए सेवेंटी सिक्स एक हिमखंड है, 170 किलोमीटर लंबा और 25 किलोमीटर चौड़ा, वेडल सागर में तैर रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट होगा। प्रसार भारती भारत की सबसे बड़ी सार्वजनिक प्रसारण एजेंसी है और यह एक स्टैचुरी बॉडी है, मतलब वैधानिक निकाय है क्या? बिल्कुल स्टैचुरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल तो है नहीं। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। प्रसार भारती भारत की सबसे बड़ी सार्वजनिक प्रसारण एजेंसी है। यह संसद के अधिनियम द्वारा स्थापित एक वैधानिक स्वायत्त निकाय है, स्टैचुरी बॉडी है। प्रसार भारती अधिनियम 1990 में पारित किया गया और उन्नीस सौ सत्तानवे में जो है अधिनियमित किया गया। देखिए, इसमें दूरदर्शन, टेलीविज़न नेटवर्क और ऑल इंडिया रेडियो शामिल है। और हाल ही में प्रसार भारती ने एक अंतर्राष्ट्रीय चैनल शुरू करने के लिए निविदा जारी की है और डीडी इंटरनेशनल की स्थापना के लिए एक विस्तृत परियोजना रिपोर्ट आमंत्रित की गई है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। एक बार फिर से दो स्टेटमेंट है, बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। भारतीय उपमहाद्वीप में जून से सितंबर के दौरान वर्षा ऋतु को दक्षिण पश्चिमी मानसून के रूप में जाना जाता है और दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर जाने पर मानसून की अवधि घटती जाती है। दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती जाती है। दक्षिण पश्चिमी मानसून केरल तट पे होता है प्रस्फुटन इसका और जाता है उत्तर पूर्व की ओर। बिल्कुल यहाँ जो है वर्षा अधिक है वेस्टर्न घाट पे, उत्तर भारत की तरफ जाएंगे तो कम होती जाएगी और पश्चिमी भारत की तरफ उत्तर पश्चिम की तरफ और कम हो जाएगी। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं, पहला भी करेक्ट है दूसरा भी करेक्ट है, सी है इसका आंसर।
तो देखिए, भारतीय उपमहाद्वीप में जून से सितंबर के दौरान वर्षा ऋतु को दक्षिण पश्चिम मानसून यानी साउथ वेस्ट मानसून अवधि के रूप में जाना जाता है। और हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने घोषणा की है कि दक्षिण पश्चिम मानसून जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ऊपर आ गया है, जो इस बात का संकेत है कि यह जल्द ही मुख्य भूमि पर पहुंच जाएगा। देखिए, भारतीय उपमहाद्वीप में दक्षिण से उत्तर भारत की ओर जाने पर मानसून की अवधि घटती जाती है, याद रखना। जीएस में कराया होगा कई बार ये सवाल। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। पूरे भारत में शकरकंद यानी स्वीट पोटैटो उत्पादन में कौन सा राज्य अग्रणी है? कौन सा है? UP, MP, Odisha, Rajasthan. Sweet potato में ओडिशा अग्रणी है। तो देखिए, देश भर में शकरकंद के उत्पादन में जो है उड़ीसा सबसे आगे है। और हाल ही में किसानों के एक समूह ने गर्मियों में बैंगनी शकरकंद, ठीक है, बैंगनी शकरकंद की सफलतापूर्वक खेती की है, जो सितंबर और मार्च में काटी जाने वाली सर्दियों की फसल है बैंगनी शकरकंद, इन्होंने गर्मियों में उगा दी। केंद्रीय कंद फसल अनुसंधान संस्थान के अनुसार बैंगनी शकरकंद में प्रति 100 ग्राम में, ठीक है, उसके 100 ग्राम में जो है 90 ग्राम, 90 मिलीग्राम, ठीक है, उच्च एंथोसाइनिन सामग्री होती है। अब सवाल उठता है मन में कि एंथोसाइनिन क्या है, क्या होता है इससे? तो देखिए, एंथोसाइनिन जो है पौधे के यौगिक हैं जो खाद्य पदार्थों को लाल, बैंगनी और नीला रंग प्रदान करते हैं। एंथोसाइनिन का मानव में क्या यूज़ है, ठीक है, क्या हो सकता है उससे? हृदय रोग, कैंसर और तंत्रिका संबंधी विकारों से जो है सुरक्षा प्रदान करता है एंथोसाइनिन। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। डिपकोवेन, डिपकोवेन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह एक एंटीबॉडी डिटेक्शन आधारित किट है जिसे आईसीएमआर ने बनाया है। यह किट स्पाइक के साथ साथ सार्स कोव टू वायरस के न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन का पता लगा सकती है। कौन सा सही है? देखिए, आईसीएमआर किट विट भी बनाने लगा है क्या? ये तो मान्यता देता था अभी तक। गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, डीआरडीओ ने बनाया इसको। डिपकोवेन को डीआरडीओ ने बनाया है, आईसीएमआर ने नहीं। पहला वाला गलत है और दूसरा वाला करेक्ट है। यह जो किट है वो स्पाइक के साथ साथ सार सार्स कोव टू वायरस के न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन का पता लगा सकती है। केवल दो यानी बी हो जाएगा इसका आंसर, तो बी। देखिए, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने एक एंटीबॉडी डिटेक्शन आधारित किट विकसित की है जिसका नाम है डिपकोवेन। ठीक है, तो पहला वाला गलत क्योंकि आईसीएमआर की जगह डीआरडीओ होगा। इसका अर्थ भी है कुछ, इसको पढ़ सकते हैं हम, डाइपास VDX COVID nineteen AGG antibody माइक्रोवेल एलिसा, ठीक है। देखिए, लोगों के बीच कोविड एंटीबॉडी की उपस्थिति का पता लगाने के लिए इस किट का उपयोग सीरो निगरानी के लिए किया जा सकता है और यह किट स्पाइक के साथ साथ सार्स कोव टू वायरस के न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन का पता लगा सकती है। डिपकोविन। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। यूनाइटेड लॉन्च अलायंस यूएलए किन दो एरोस्पेस कंपनियों के बीच एक संयुक्त उद्यम है? यूनाइटेड लॉन्च अलायंस किन दो एरोस्पेस कंपनियों के बीच एक संयुक्त उद्यम है? इसरो और बोइंग, जैक्सा और बोइंग, डीआरडीओ और बोइंग या फिर लॉकहीड मार्टिन और बोइंग। लॉकहीड मार्टिन और बोइंग, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, United Launch Alliance Lockheed Martin और बोइंग के बीच एक संयुक्त उद्यम है। देखिए, एटलस वी लॉन्च सिस्टम जिसे मूल रूप से लॉकहीड मार्टिन द्वारा डिज़ाइन किया गया था, जिसे अब यूएलए द्वारा संचालित किया जा रहा है, यानी यूनाइटेड लॉन्च अलायंस के द्वारा। हाल ही में United Launch Alliance Atlas V rocket ने संयुक्त राज्य अंतरिक्ष बल यानी यूनाइटेड स्टेट्स स्पेस फोर्स के लिए पांचवें अंतरिक्ष आधारित इंफ्रारेड सिस्टम उपग्रह के साथ उड़ान भरी है। इसे फ्लोरिडा के Cape Canaveral Space Force Station से जो है लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो बोइंग तो पता ही होगा आपको, अंतरिक्ष टैक्सी बनाती है। ठीक है, और लॉकहीड मार्टिन और बोइंग ने मिलकर यूनाइटेड लॉन्च अलायंस, ठीक है, एक संयुक्त उद्यम किया है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। स्पॉट एस पी ओ टी जो हाल ही में सुर्खियों में रही, किस उद्देश्य के लिए विकसित एक तकनीक है? वाइट फंगस का पता लगाने के लिए, म्यूकर माइकोसिस का पता लगाने के लिए, हैप्पी हाइपोक्सिया का पता लगाने के लिए, कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए। स्पॉट का एक पूर्ण रूप भी है, फुल फॉर्म भी है, यह है कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए, ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए कोरोना वायरस टेस्टिंग के लिए है ये, ठीक है। University of Illinois Urbana Champaign के शोधकर्ताओं ने स्केलेबल एंड पोर्टेबल टेस्टिंग यानी स्पॉट नामक एक नई तकनीक विकसित की है। इसे 30 मिनट से भी कम समय में लार के नमूने से सटीक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। ठीक है, और क्या है ये? कोरोना वायरस परीक्षण के रूप में जो है इसको इस्तेमाल किया जा सकता है स्पॉट को, scalable and portable testing spot, ठीक है, कोरोना वायरस टेस्टिंग के लिए याद रखना अगर पूछा जाए तो। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। एक रिपोर्ट है, स्टेट ऑफ इकोनॉमी रिपोर्ट, किस संस्था द्वारा जारी की जाती है? State of economy report, state of the economy report किस संस्थान के द्वारा जारी की जाती है? विश्व बैंक नहीं है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड नहीं है, विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी नहीं है, यह है भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई। तो देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक अपने मासिक बुलेटिन के साथ जो है state of the economic report जारी करता है और अप्रैल महीने की हालिया रिपोर्ट क्या कहती है? वास्तविक अर्थव्यवस्था पर कोरोना की दूसरी लहर का जो प्रभाव है पहली लहर की तुलना में अब तक सीमित प्रतीत हो रहा है और इसने अप्रैल 2021 में जीएसटी के उच्चतम संग्रह पर भी प्रकाश डाला है। State of the economy report RBI, याद रखना। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। दालों की कीमतों में वृद्धि को कम करने के लिए हाल ही में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कदम उठाया गया है? खाद्य कानून में संशोधन करना, दालों को पीडीएस के दायरे में लाना, दालों के मुक्त आयात की अनुमति या प्रायद्वीप भारत के पाँच राज्यों को दाल उगाने के लिए प्रोत्साहित करना। क्या किया है भारत सरकार ने? देखिए, पीडीएस के दायरे में तो ये पहले से ही है, तो इसको तो पहले एलिमिनेट कर दो। खाद्य कानून में संशोधन किया है क्या? उससे क्या होगा? प्रायद्वीपीय भारत के पाँच राज्यों को दाल उगाने के लिए प्रोत्साहित नहीं किया है और अब होगा कब तक होगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है इसका सही उत्तर, दालों के मुक्त आयात की अनुमति दी है भारत सरकार ने। तो देखिए, दालों की कीमतों को और बढ़ने से रोकने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने, भारत सरकार ने अरहर, उड़द और मूंग दालों के मुक्त आयात की अनुमति दी है। इन दालों को आयात की गैर प्रतिबंधित सूची में रखा गया है, ठीक है, गैर प्रतिबंधित सूची में, क्योंकि हाल के दिनों में इनकी कीमतें जो हैं बहुत अधिक थी। तो ये दस प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस जो है एक बार कर लीजिएगा और Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, क्योंकि इस टेस्ट का जो आपको पीडीएफ मिलेगा इन प्रश्नों का, दस प्रश्नों का, वो मिलेगा कल तक, ठीक है, कल मॉर्निंग तक, यानी नेक्स्ट डे में। चलिए, धन्यवाद।